Hello everyone, welcome to KRK Law Classes. मेरा नाम है Kasif Khan और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो Assistant District Attorney की वैकेंसी आई है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन में, उसके बारे में। टोटल यहाँ पर 112 वैकेंसी है और किसी भी तरीके का कोई भी एक्सपीरियंस रिक्वायरमेंट नहीं है, मतलब कि जो भी फ्रेश कैंडिडेट हैं वो इस जॉब पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है हर लॉ ग्रेजुएट्स के लिए और कोई भी लॉ ग्रेजुएट किसी भी स्टेट का हो वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि कैसे इस जॉब पोस्ट के लिए आपको अप्लाई करना है, क्या इसका एसेंशियल रिक्वायरमेंट है और बाकी अदर डिटेल को भी समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको जाना है हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन की ऑफिशियल वेबसाइट पर, जो कि है www.hpsc.gov.in। यहाँ पे जाने के बाद आपको इसका एडवर्टीजमेंट सेक्शन में इसका एडवर्टीजमेंट मिलेगा, जो कि है एडवर्टीजमेंट नंबर 14 ऑफ 2023। यहाँ पे ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म की लिंक जो है आपकी 1 मार्च 2023 से खुल जाएगी। तो जब वो लिंक ओपन होगी तब उस पर भी हम एक वीडियो बनाएंगे कि कैसे आपको इस एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। उसका लिंक यहाँ पे आपको लेफ्ट हैंड कॉर्नर में अप्लाई ऑनलाइन पे click here to apply online application form पर क्लिक करके आ जाएगा। अब बात करते हैं इस नोटिफिकेशन की। तो यहाँ पर टोटल 112 पोस्ट है, जैसा कि आपको मैंने बताया, और इसको बाइफरकेट भी किया गया है कि किस कैटेगरी में कितनी पोस्ट हैं, जो कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। ओपनिंग डेट जो है 1 मार्च 2023 से है, मतलब कि 1 मार्च 2023 से ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया जो है वो चालू हो जाएगी और इसकी जो लास्ट डेट है वो है 28 मार्च 2023। आपको फीस भी जो है वो 28 मार्च 2023 तक सबमिट कर देनी है। दोस्तों, अगर आपको कोई डाउट हो रहा है, फॉर्म भरने में कोई इशू आ रहा है, तो आप हमें comment बॉक्स में भी बता सकते हैं, या फिर यहाँ पर दिए गए नंबर और ईमेल आईडी के थ्रू भी हरियाणा पब्लिक सर्विस कमीशन से बात कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो इस जॉब पोस्ट को अप्लाई करने के लिए आपके पास बैचलर डिग्री इन लॉ होनी चाहिए एक रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से। उसके साथ आप इनरोल होने चाहिए बार काउंसिल में, और साथ ही साथ आपको हिंदी या संस्कृत लैंग्वेज आनी चाहिए अप टू मैट्रिक, मतलब कि आपके टेंथ तक जो है वो आपकी हिंदी या संस्कृत लैंग्वेज होनी चाहिए। पे स्केल की बात करें तो यहाँ पे पे स्केल आपका 53,100 से जो है वो लास्ट जाएगा 1,67,800 तक। आगे बात करें एज लिमिट की तो 21 साल से लेकर 42 साल तक के जो भी कैंडिडेट हैं वो इस जॉब पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। एज रिलैक्सेशन भी दिया गया है अदर कैटेगरीज को, जैसे कि शेड्यूल कास्ट को, schedule tribe, backward classes इन से विडो, ऊपर से अनमैरिड वुमेन, इन सब के लिए 5-5 साल का जो है आपको यहाँ पर एज रिलैक्सेशन दिया गया है। बाकी अदर कैटेगरी की भी आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस जो है यहाँ पर जो जनरल मेल कैटेगरी के कैंडिडेट हैं उनके लिए 1000 रुपये है। जो फीमेल कैंडिडेट हैं और जो मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट हैं एस सी, एस टी या E W S, E S M category के, उनके लिए 250 रुपये फ़ीस है।
जो कैंडिडेट फिजिकली डिसेबल कैटेगरी से आते हैं उनके लिए कोई भी फीस नहीं है, लेकिन उनको एटलीस्ट 40 परसेंट डिसेबिलिटी का सर्टिफिकेट जमा करना पड़ेगा और ये सिर्फ हरियाणा के कैंडिडेट के लिए है। दोस्तों सिलेबस की बात करें तो जो 2018 का एग्ज़ाम हुआ था उसके सिलेबस के हिसाब से बात करें तो 100 एमसीक्यू आएंगे आपके और 100 मार्क्स का टोटल एग्ज़ाम होगा आपका। किसी भी तरीके की कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तीन तरह के जो कैटेगरीज हैं सब्जेक्ट के उनसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। पहला है सिविल लॉ, दूसरा है क्रिमिनल लॉ और तीसरा है जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश। सिविल लॉ में सब्जेक्ट्स यहाँ पर आप देख सकते हैं, सिविल प्रोसीजर कोड है, इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, कॉन्स्टिट्यूशनल लॉ है, रेंट लॉ है, लिमिटेशन एक्ट है, ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है, स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट है और इंडियन एविडेंस एक्ट है। क्रिमिनल लॉ में वहीं आता है Indian penal code, code of criminal procedure, Indian evidence act, prevention of corruption act और नारकोटिक ड्रग एक्ट। इसके बाद आपका जनरल अवेयरनेस और जनरल इंग्लिश में आपको पता ही इसका कोई एक लिमिट नहीं होता, लेकिन आपको यहाँ पे सिक्स मंथ का कम से कम करंट अफेयर वगैरह पढ़ के जाना है और बाकी जो आप हिस्ट्री ज्योग्राफी वगैरह पढ़ते हैं वो भी देखना है। इंग्लिश में जो है आपकी जो जनरल इंग्लिश पूछी जाती है वो सब आपको ग्रामर वगैरह और आपके एब्रवेशन, सिनोनिम्स, एंटोनिम्स वगैरह वो सारी चीज़ें आपको देख के जानी है। तो दोस्तों ये था आज का हमारा वीडियो। आई होप इस वीडियो में आपको इस जॉब पोस्ट से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन क्लियर हो गई होगी। फिर भी कोई डाउट है तो आप हमें comment बॉक्स में बता सकते हैं, हम आपके डाउट को क्लियर करने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, कीप रीडिंग।